दोस्तों, यदि आपने एडवर्टाइजमेंट नंबर छः दो हज़ार उन्नीस का असिस्टेंट बोरिंग टेक्नीशियन का फॉर्म फिल किया है और आप एग्जाम का वेट कर रहे हैं, तो फ्रेंड आप सभी के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी निकल कर आई है। सो दोस्तों, आज हम उसी एग्जाम डेट को लेकर चर्चा करेंगे और असिस्टेंट बोरिंग टेक्नीशियन के ऑफिशियल सिलेबस पर भी डिस्कशन करेंगे, जिससे आप सिलेबस के अकॉर्डिंग स्टडी करेंगे और अपने सिलेक्शन को कंफर्म करेंगे। और दोस्तों, साथ ही साथ आपको अपना एप्लीकेशन स्टेटस कैसे चेक करना है उसे भी हम क्लियर करेंगे, जिससे आपको ये डाउट्स ना रह जाए कि आपका एप्लीकेशन फॉर्म एक्सेप्ट हुआ है या फिर रिजेक्ट। तो दोस्तों, आपके अपने यूट्यूब चैनल सुपर टेक्नो में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए देखते हैं कि क्या एग्जाम अपडेट आई है बोरिंग टेक्नीशियन एग्जाम को लेकर। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यानी कि UPSSSC की तरफ से ये इंपॉर्टेंट नोटिस है। उसमें ये मेंशन किया गया है कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के विज्ञापन संख्या छः दो हज़ार उन्नीस यानी कि यूपी ट्रिपल एस सी का जो एडवर्टाइजमेंट नंबर था जीरो छः ऑब्लिक दो हज़ार उन्नीस और इसमें जो टोटल वैकेंसी थी वह थी फोर हंड्रेड एट्टी सिक्स, यानी कि असिस्टेंट बोरिंग टेक्नीशियन के चार सौ छियासी पदों के लिए जो ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए किए गए थे उसी के तहत ही इम्पोर्टेंट नोटिस है। कह रहा है कि आयोग के उक्त विज्ञापन के सापेक्ष आवेदन करने वाले समस्त अभ्यर्थियों को एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि सहायक बोरिंग टेक्नीशियन सामान्य ज्ञान प्रतियोगात्मक परीक्षा दो हज़ार उन्नीस की लिखित परीक्षा दिनांक 25 अप्रैल 2021 दिन रविवार को आयोजित किया जाना प्रस्तावित है। प्रश्नगत परीक्षा के प्रवेश पत्र निर्गत किए जाने के संबंध में अभ्यर्थियों को वेबसाइट के माध्यम से पृथक से यथासमय सूचित किया जाएगा। सो फ्रेंड, आपका जो असिस्टेंट बोरिंग टेक्नीशियन का एग्जाम है वह आपका 25 अप्रैल 2021 को होना कंफर्म हुआ है और इसका जो एडमिट कार्ड आएगा वह आपके UPSSSC के ऑफिशियल वेबसाइट पे समय के अकॉर्डिंग उस पर मेंशन किया जाएगा। UPSSSC की वेबसाइट दोस्तों, जो ऑफिशियल वेबसाइट है, मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वहाँ डाल दूंगा, आप वहाँ से प्रॉपर उसे चेक करते रहेंगे। फिर भी यदि आपको अगर एडमिट कार्ड अवेलेबल होता है तो मैं उसकी इन्फॉर्मेशन भी आपको चैनल के माध्यम से या फिर मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप के माध्यम से भी दे दूँगा। सो दोस्तों, अब आपको अच्छे से लग जाना है पढ़ाई के लिए। अब हम चलते हैं इसके ऑफिशियल सिलेबस पर डिस्कशन कर लेते हैं। फ्रेंड, वीडियो को पूरी ज़रूर देखिएगा, जिस और मैं क्या इसमें आपको इम्पोर्टेंट टिप्स भी देने वाला हूं, जिससे आपको कम समय में अच्छी से अच्छी तैयारी करके आपको सिलेक्शन को इस बार कंफर्म कर ही लेना है। तो चलिए देखते हैं कि ऑफिशियल सिलेबस क्या है आपका।
बोरिंग टेक्नीशियन के पदों पर लिखित परीक्षा का परीक्षा योजना एवं पाठ्यक्रम। और फ्रेंड, जैसा कि आप देख रहे हैं कि इसमें आपका जो क्वेश्चन पेपर होगा वह फोर पार्ट्स में होगा, part one, part two, part three and part four. तो फ्रेंड, जो आपका पार्ट वन होगा उसमें हिंदी परिज्ञान एवं लेखन योग्यता से आपके पंद्रह क्वेश्चन आएंगे, जिसमें से पंद्रह अंक, यानी कि प्रत्येक क्वेश्चन आपका एक नंबर का रहेगा। और पार्ट टू जो होगा आपका उसमें सामान्य ज्ञान से पंद्रह क्वेश्चन पंद्रह नंबर के। और आपका जो पार्ट थ्री होगा उसमें सामान्य बुद्धि परीक्षण एवं प्रारंभिक गणित। क्वेश्चन की संख्या आपकी फ्रेंड इसमें थर्टी रहेगा और जो अंक होगा वो भी आपका थर्टी रहेगा। और फ्रेंड, जो आपका पार्ट फोर है जो कि आपका मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, ट्रेड से संबंधित प्रश्न, इसमें जो प्रश्नों की संख्या है वह सिक्सटी है और अंक इसमें आपके सिक्सटी हैं। और फ्रेंड, मैं आप सभी को एक चीज़ और क्लियर कर देना चाहता हूँ कि जो आपका पार्ट फोर सेक्शन है, इसमें जो ट्रेड से संबंधित प्रश्न आएंगे, ये पर्सनली आप जिस ट्रेड से हैं, जैसे आपने फिटर हैं या मशीनिस्ट हैं, पर्सनली आप जिस ट्रेड से आईटीआई किए हुए हैं, अगर आपको ये लगता है कि हमने मशीनिस्ट का वो उसमें मेंशन किया तो हम तो हमको उसी से क्वेश्चन नहीं मिलेंगे, या अगर आपने फिटर से अप्लाई किया तो आपको सिर्फ फिटर से ही क्वेश्चन मिलेंगे टेक्निकल के, ऐसा नहीं, आपको कंबाइन आया कुछ। इसमें क्या है कि जो इसका ट्रेड ट्रेड के क्वेश्चन आते हैं ये थोड़ा अलग हटके आते हैं, तो वो भी नीचे मेंशन किया गया है, मैं उसको भी आपसे क्लियर कर दूंगा। और इसमें जो आपको टाइम अवधि मिलेगी, यानी कि जो का टाइम पीरियड होगा वह एक घंटा तीस मिनट, यानी कि नाइन्टी मिनट में आपको ये क्वेश्चन अटैम्प्ट करने होंगे, वन ट्वेंटी क्वेश्चन। और फ्रेंड, इसमें निगेटिव मार्किंग का भी प्रावधान है। क्या क्या है कि उपर्युक्त परीक्षा हेतु निगेटिव मार्किंग ऋणात्मक अंक दिए जाने का प्रावधान है, जो कुल वन बाई फोर यानी कि पच्चीस परसेंट होगी। सो I hope ये आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब हम देखते हैं पर्टिकुलर पार्ट वन पार्ट वन के इसमें कि कौन-कौन से टॉपिक इंक्लूड किए गए हैं। फ्रेंड, ये आपका ऑफिशियल सिलेबस है, इसी के अकॉर्डिंग आपको तैयारी करनी है, इससे हट के आपको तैयारी नहीं करनी, क्योंकि आपको अपना सिलेक्शन कंफर्म करना है। सो फ्रेंड, जो आपका हिंदी परिज्ञान एवं लेखन योग्यता है, इसमें क्या है कि इस भाग में अभ्यर्थियों से हिंदी भाषा के ज्ञान, समझ, लेखन योग्यता संबंधी प्रश्न पूछे जाएंगे। यह भाग उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद की हाई स्कूल परीक्षा अथवा समक्ष परीक्षा के स्तर का होगा। फ्रेंड, ये आपका जो क्वेश्चन इसमें आएंगे बेसिक्स हाई स्कूल और हाई स्कूल में जो हिंदी का बेसिक होता है उसी उसी से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे। जैसे आपका हो गया मुहावरा हो गया, वर्तनी हो गई, या फिर आपको कोई वाक्यांश दे दिया जाएगा, इस तरह के क्वेश्चन आएंगे। वो सब फ्रेंड मैं आगे इन सब की क्लास स्टार्ट करूंगा, वो वो सभी टॉपिक मैं आपसे क्लियर करूंगा।
सेकंड पार्ट आता है आपका सामान्य ज्ञान। सॉरी दोस्तों, प्रश्न पत्र का यह भाग उम्मीदवारों की चारों ओर के वातावरण, यानी कि आपको इस पार्ट में सामान्य ज्ञान से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसमें आपका ऐतिहासिक एवं भौगोलिक तत्व भी सम्मिलित हो सकते हैं। और फ्रेंड इसमें आपका कुछ क्वेश्चन जो है वो करंट अफेयर्स के भी रहेंगे। तो फ्रेंड आपको करंट अफेयर्स का भी थोड़ा बहुत नॉलेज होना चाहिए। आप फ्रेंड इन सभी जो टॉपिक हैं इन इनको आप अगर क्लियर करते चलेंगे तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप ये पंद्रह क्वेश्चन, पार्ट वन जो है वो आपका पंद्रह क्वेश्चन रहेगा, जिसमें से अगर आप अच्छे से पढ़ कर जाएंगे तो मैं मैं ये मान के चलता हूं कि दस से बारह क्वेश्चन तो आप कर ही कर ही ले जाएंगे। नहीं भी कर पाते तो आठ तक तो आप खींच ही ले जाएंगे। अब हम पार्ट थर्ड की बात करते हैं। पार्ट थर्ड में क्या है कि सामान्य बुद्धि परीक्षण एवं प्रारंभिक गणित। इसमें आपको चैप्टर दिए हैं कि इससे अकॉर्डिंग आपको क्वेश्चन मिलने हैं। जैसे आपका हो गया भिन्न हो गया, वर्गमूल हो गया, रेशियो अनुपात एवं समानुपात हो गया, परसेंटेज हो गया, बीजगणित हो गया, क्षेत्रमिति हो गया। फ्रेंड आपको जैसे आपका हो गया क्षेत्रफल, ये इन सब में क्या है कि आपको वर्ग, आयत, यानी कि जितने भी इसमें टॉपिक दिए हैं इन सब का आपको फार्मूला ज़रूर याद कर लेना है। क्योंकि क्या होता है ना कि बहुत से क्वेश्चन असिस्टेंट बोरिंग टेक्नीशियन के क्वेश्चन पेपर में जो मैथ से क्वेश्चन आएंगे, प्रारंभिक गणित से जो क्वेश्चन आएंगे, उसमें क्या है कि मोस्टली क्वेश्चन आपको फार्मूले पर डिपेंड होंगे। यानी कि फार्मूले अगर आपको याद रहेगा, अगर आप फार्मूले को आप दिमाग में है तो आप उसे अच्छे से कर ले जाएंगे। तो आपको जितने भी इसमें टॉपिक दिए गए हैं, अगर इस क्वेश्चन में मतलब इस टॉपिक में अगर फार्मूले बेस्ड टॉपिक हैं तो आप सभी को फार्मूले क्लियर कर लेने, यानी कि फार्मूले को तैयार कर लेना है, जिससे आपको कल एग्जाम पेपर में फार्मूले के लिए सोचना ना पड़े। जिससे आपको अगर आपको फार्मूला याद रहेगा तो आप क्वेश्चन को आसानी से कर ले जाएंगे। ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन नहीं आते हैं, बेसिक ही आते हैं, फिर भी एक दो क्वेश्चन वो मेरिट को ऊपर नीचे करने के लिए दे देते हैं। और फ्रेंड नीचे इसमें आप इन्होंने ये भी दे रखा है कि यह भाग उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद की हाई स्कूल परीक्षा अथवा समकक्ष परीक्षा के स्तर का होगा। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा कि आपका जो पार्ट थ्री का लेवल रहेगा वो भी किस तरह का रहेगा। अब हम बात करते हैं ट्रेड से संबंधित प्रश्न, जो कि आपका एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है सभी टेक्निकल जितने भी फिटर, टर्नर, मशीनिस्ट जो भी हैं सभी के लिए। तो इसमें आपका जो चीज़ें मेंशन की गई हैं उसमें कहा गया कि इस भाग में अभ्यर्थियों से आईटीआई ट्रेड संबंधी सामान्य जानकारी के प्रश्न पूछे जाएंगे। पहला टॉपिक है आपका सेफ्टी। फ्रेंड, आपका जो सेफ्टी चैप्टर है वो एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपके बोरिंग टेक्नीशियन के लिए। आपको सेफ्टी चैप्टर को अच्छे से क्लियर कर लेना है, इसमें आपको दो से तीन क्वेश्चन जरूर मिलेंगे। फिर क्या है इसमें, फिर दिया गया है कि विद्युत की मौलिक अवधारणाएं, इलेक्ट्रॉन सिद्धांत, मुक्त इलेक्ट्रॉन, मूल तत्व परिभाषा, विद्युत प्रवाह का प्रभाव। फ्रेंड, ये सभी टॉपिक आपको क्लियर कर लेना है, क्योंकि इन्होंने सब कुछ क्लियर मेंशन कर दिया है कि इससे हम आपको क्वेश्चन पूछ सकते हैं। और फ्रेंड, आपका जो मैकेनिकल प्रॉपर्टीज है, यहाँ से मैकेनिकल प्रॉपर्टी तो आपको टेक्निकल से क्लियर हो जाएगा। ये सब आपको जो हा-, हाई स्कूल की साइंस की बुक है वहाँ से आपको इन सभी चीज़ों को क्लियर कर लेना है, या फिर आपके पास लूसेंट की जो ऑब्जेक्टिव बुक है उससे भी आपको ये क्वेश्चन मिल जाएंगे। फिर भी मैं, अ, कोशिश करूँगा, यदि आप चाहते हैं तो मैं इन टॉपिक की भी वीडियो आप सभी को प्रोवाइड करा दूंगा आपके इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग। यदि आपका इंटरेस्ट इसमें है तो मैं इसको प्रोवाइड करा दूंगा, अदरवाइज मैं ऑफलाइन अपने स्टूडेंट को ये चीज़ें प्रोवाइड कराता हूँ। तो फ्रेंड, फिर आपका आता है वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर, निर्माण, वाचन उपयोग, dial vernier caliper, digital vernier caliper, ये सब चीज़ें आपको अच्छे से क्लियर कर लेना है। अब बारी आती है फिजिक्स भी इसमें है थोड़ा बहुत, इकाई, पदार्थ विज्ञान, द्रव्यमान भार, घनत्व, चाल वेग, कार्य शक्ति तथा ऊर्जा, ऊष्मा और तापमान। ये फ्रेंड, ये सभी टॉपिक आपको अच्छे से क्लियर कर लेना है। So I hope official syllabus आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। यदि आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम या कोई चीज़ ना समझ में आए या फिर इस टॉपिक पर कोई भी क्वेरी हो तो आप हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, वहाँ से आप उस व्हाट्सएप नंबर पर व्हाट्सएप करके अपनी जो क्वेरी है, अपनी जो प्रॉब्लम है, यदि आपको अपना एप्लीकेशन स्टेटस चेक करना या आप उसको नहीं चेक कर पा रहे हैं या आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आप हमें उस नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज करके अपनी सारी क्वेरी को, यानी कि जितने भी आपकी क्वेरी है, प्रॉब्लम है, उन सभी का सॉल्यूशन ले सकते हैं। सो फ्रेंड, वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में आगे के टॉपिक के साथ। तो फ्रेंड, बने रहिए हमारे साथ आपके अपने यूट्यूब चैनल सुपर टेक्नो में।